कर दो करने की कोशिश करो किसी भी मैठट से जिससे समझ में आ रहा हूं क्या दिया है एक मैन ने खरीद है क्या होड्स और कैरिज उसका और रूपीज थ्री थाउल्ड इसका है यह पहली चीज़ हमें समझ मा रही है हॉर्स की कोस्ट प्लस कैरिज की कोस्ट मिलके कितनी है थ्री थाउल्ड कि सोल्ड होर्स अट गेन ऑफ 20 परसेंट होर्स पे उसे फायदा हुए 20 परसेंट का और कैरिज को उसे लॉस हुआ 10 परसेंट का तो ओवरॉल हॉर्स प्लस कैरिज मिलके उसे गेन हो रहा है 2 परसेंट का तो कॉस्ट ऑफ दा हॉर्स पूछ रहा है यानि यह वैल्यू पूछ रहा है यह कितनी होगी तो पहले जो भी कुश्चन में डेटा होता है उसको एक जगा ऐसी फॉर्म में लिख लोगी तुम्हें समझ में आ जाएगी अच्छेगी यह चीज़ भी है यह यह दे रहा है और फिर क्या पूछा है अब उसके बाद सोचो कैसे करें इस कोश्चन को पहले सिर्फ मुझे यह बताओ इस पूरे कोश्चन को रीट करके कि कॉस्ट हॉर्स की जादा होगी या कैरिज की क्या हम डेटा देखके यह चीज़ अमनाजर लगा सकते हैं कि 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 कॉस्ट जादा होगी यह दोनों बराबर होंगे सर्फ हॉर्स की ज्यादा होगी और कोशिश करो देखो कोश्चन को डेटा को समझने की कोशिश करो सौल तो करी लोगे बाद वे पहले इतना देखके कि यह आइडिया बताओ मुझे कि हॉर्स की जादा है यह कैरेज की और क्यों जादा अभी सल्मान कैसे कहा जादा है क्या लॉजिक लगा यह तो उसमें ट्विंटी परसें गेल होड़ से अंदाज अलगे जैसे और कोई बताएगा भी जब इतनी सी चीज पहले के लिए नहीं होगी तो कोईश्चन तो बात की बात है सॉल्फ करना अब तक जो हमने इतने सारे मिक्स कर लिए हैं उसी का कॉंसेप्ट है उसके बेस पर तुम्हें पताना है कि किसकी जादा होगी अब दोनों मिलके 3000 है होड्स प्लस केरीज मिलके 3000 है न एक पर 20% का फायदा हो रहा है एक पर 10% का लॉस हो रहा है ओवराल 2% का फायदा हो रहा है कोई कोई नहीं बता पा रहा है यह चीज़ अब सल्मान ने चलो कुछ तो ट्राइग करा और और वेटेश होड़ की जादे इस वैसे है कि सब्सक्राइब जादा हो रहा है तो सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब या भी समझ में नहीं आया यह चीज़ हम अन्दाजर नहीं लगा सकते इसकी जादा होगी किसकी कैरिज की कैरिज की जादा है लॉस देखो इस पर 20% का फायदा है इस पर 10% का लॉस है ओवराल दोनों मिलके टू परसेंट का फायदा है वह यह 20% जो प्रॉफिट है इसका मतलब 20% का मतलब क्या है 20% ओफ CP ओफ होड्स यह 10% जो लॉस हो रहा है यह किसका हो रहा है 10% ओफ कैरिज का CP कि एक पर 20% का फायदा हो रहा है एक पर 10% का लॉस हो रहा है ओवराल अगर मैं तुम से यह कहता कि ओवराल ना तो फायदा हुआ ना तो गेन हुआ मालो तो तब तुम अंदाजर लगा सकते दी किसकी जादा होगी कॉस्ट अगर मैं कहता है ओवराल ना तो कोई फायदा ना कोई लॉस है अब लीज की जादा होगी एक का 20% जो है वो इंक्रीज कर रहा है वैल्यू दूसरे का 10% डिक्रीज कर रहा है और ओवराल तुम्हें कितना इंक्रीज मिल रहा है सिर्फ 2% यानि इसका जो 10% है इसका इफेक्ट जादा है हम ऐसे समझ सकते हैं इस डेटा को कि भी एक कर 20% इंक्रीज कर रहा भी प्रॉफिट हो रहा है दूसरे कर 10% लॉस हो रहा है लेकिन ओवराल सिर्फ 2% का फायदा हो रहा है यानि इसका जो 10% है वो इसके 20% पे इतना जादा जादा इफेक्ट कर रहा है कि ओवराल प्रॉफिट सिर्फ 2% का हो गया देखो अगर दोनों की CP सेम होती एक चीज़ ध्यान से सुनना अगर इसकी भी CP मानलो एक्स होती और इसकी CP भी एक्स होती तो ओवराल कितना प्रॉफिट होना चाहिए था अगर सेम सीपी होता दोनों का तो कि अगर एक पर मुझे 20 परसेंट प्रॉफिट मिला है एक पर 10 परसेंट लॉज मिल रहा है दोनों का कॉस्ट प्राइस सेम है तो ओवराल कितना प्रॉफिट होता अरे हंड्रेड हंड्रेड मान के सोच लो ना इसकी सीपी मान लो अगर हंड्रेड है इसका मैं 20 परसेंट प्रॉफिट निकाल लूँ तो कितना प्रॉफिट हो मुझे 20 रुपीज का इसकी भी मैंने सीपी हंड्रेड मान ली इस पर मुझे लॉस हो रहा है तैन परसेंट का तो कितने रुपए का लॉस हुआ टैन का यह ट्वंटी प्रॉफिट यह टैन लॉस तो ओवरॉल मुझे कितना फायदा हो रहा है टैन रुपीज का और अगर मैं इसे परसेंटेज में चेंज करूंगा तो यह हो जाएगा टैन अपॉन्ट तू हंड्रेड तो कि ओवरॉल में यह दोनों की सीपी एड होगी इन्टो हंड्रेड परसॉंट यह यहीं 5 परसेंट का प्रॉफिट हो जाना चाहिए था ऑवरॉल लेकिन इहां मुझे और अवरॉल कितना मिल रहा है थो परसेंट मिल रहा है यह यहांनि कैरिज की कास्ट जो होगी वो जादा वोगि उसके 10% का effect होर्सके 20% पर जाधा पड़ग하 करे एक सकते खादे paradigality हुम बाले मेथे ऐसके यह में से कर सकते हैं एकुईशन किया है कि माल craz को हम लेते हैं हाट workout लिना यह रूपीज तो carriage की cost कितनी हो जाएगी? 3000 minus X यह माल लेते हैं CP अब क्या कह रहा है वो? horse पर 20% का profit है तो कितना profit हो गया? horse पर 20% of X और carriage पर कितना profit है? 10% 10% of 3000 minus X CP पर होगा न? उसकी profit percentage जो भी होगी उसके CP पर होगी एक की हमने माल ली X तो दूसरे की होगी 3000 minus X दोनों मिलकर कितना profit दे रहा है? 0.2X plus 0.1 into 3000 minus X यह किसके बराबर है? overall 2% profit यानि यह दोनों मिलके एक्वल है 2% of 3000 total overall transaction हमें पता है कितने रुपीस का है? 3000 इस equation को आप solve कर लो X की value आजेगी वो जाएगा 300 minus 0.1 X is equal to 2% of 3000 60 यह 0.1 X is equal to 20% 20% profit इस पर हुआ carriage पर लॉस हुआ है loss minus हो गए carriage पर लॉस हो रहा है तो यह हो जाएगा minus और यह हो जाएगा plus तो यह हो गया 0.3 X is equal to 360 तो X की value हो जाएगी 12 बन ले यानि answer क्या आज़ा है इसका 12 बन ले तो यह तो हमने equation बना के कर लिया दूसरा जिस concept से मैं तुम्हें समझाने की कोशिश करता था कि कैसे हम अंदाजर लगा सकते थे कि किसकी value जादा है वो है allegation वाला method mixture and allegation में जो हमने लगाया था हम उसको यहां लगा सकते हैं एक तरफ ले ले लेते होर्स एक तरफ ले ले लेते carriage कि इसका कॉस्ट हमें नहीं पता है एक्स माल लेते हैं इसकी कॉस्ट माल लेते हैं 3000 वाइनस एक्स जब यह एक्स है तो इसकी कॉस्ट होजेगी यह यह CP आ गई इनकी इस पर कितना प्रॉफिट हो रहा है होड़स पर 20 परसेंट प्लस और कैरीच पर क्या हो रहा है लॉस हो रहा है 10 परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है यही तो हो रहा है इस फॉर्म में आ जाए गई है बैलेंसिंग डैस्केल और सारे जो मैथर्ट पड़े थे तो क्या निकाल सकते थे तुम इस से यह डिस्टेंस कितना हो जाएगा 20 माइनस 2 यानि की 18 यह वैल्यू कित्ती हो जाएगी 12 12 गुड हम सिर्फ डिस्टेंस लेंगे प्लस माइनस से डिस्टेंस में नहीं मतलब होता तो यह हो जाएकर 12 तो किस रेशो में आगिया यह डिस्टेंस 3 इस 2 के रेशो में यानि इनकी जो CP होगी यह किस रेशो में होगी 2 इस 2 3 के रेशो में तो हमें पता चल गया हॉर्स और कैरिज का जो कॉस्ट प्राइस का रेशो है वो कितना है 2 इस 2 3 और टोटल कितना है 3000 और हमें निकालना क्या है हॉर्स तो हम लेकर रखते हॉर्स इस 2 आउट और 5 पार्ट और जब टोटल 3000 है कितना जाएगी हॉर्स की सीपी 1200 आगे 1200 तो आप ऐसे एक्विशन बनाके भी कर सकते हूं और इस तरीके से एलिगेशन एंड बैलेंसे लेकिन इतना वह आपको आइडिया हो जाना चाहिए पड़के की की कौन ज्यादा है कौन कम है कितना है वह अलग बात है लेकिन एक आइडिया लगना चाहिए कोशन लीग करके थिक तो बस हमें ध्यान के रखना होगा जब भी प्रॉफिट लॉस में हम मिक्शेर इन एलिगेशन वाले यह कॉंसेट लगाते हैं तो हमारे जो वेट होता है वेट है जिसको हम डबलू लिख रहते हैं वह हमेशा क्या होता है सीपी होता है कॉस्ट प्राइज इस कुश्चन से यह चीज़ के लिए हो जाएगी अ मैंन सेल से टेबल फॉर सिक्स्टी सिक्स थाउजन एं मेक प्रॉफिट अफ टैन परसंट ही सेल एनेदर टेबल अट लॉस अफ ट्वंटी परसंट इफ उन दे होल इनाइधर गेंस नॉर लूस इस फांडर सेलिंग्स ऑप दे सेकेंड यह को दो टेबल है एक के सेलिंग प्राइज है 46,000 और उस पर क्या होँ आप रॉफिट हो रहा है यह मैं ऐसे लिख जाता है उसी दस परसंट पर दूसरी टेबल है उसका हमें सेलिंग प्राइज नहीं पता कि नहीं पता इसका अनोन है कि और इस पे क्या हो रहा है लॉष हो रहा है टोवर अल क्या हो रहा है नो प्रॉफिट नो लॉस ओवरॉल उस पूरे ट्रांजेक्शन में ना तो उसे प्रॉफिट हुआ ना तो लॉस हुआ तो क्या तुम इसके सेलिंग प्राइस का अंदाजर लगा सकते हो कि यह सिक्स्टी थाउजंड से जादा होगा कम होगा कितना होगा कम होगा सर कम होगा एक पर 10 परसेंट का प्रॉफिट है यानि 10 परसेंट ऑफ 66,000 यह एक तैन परसेंट ऑफ 66,000 नहीं 10 परसेंट है और सेलिंग प्राइस है 66 लेकिन एक दूसरी टेबिल है जिस पर हमें 20% का लॉस हो रहा है तो हमें दिमाग में यह आना चाहिए कि भी एक चीज़ 10% profit है एक चीज़ 20% loss है लेकिन overall उसे ना तो फायदा हो रहा है ना लॉस हो रहा है यानि 20 की वज़ा से जादा loss होना चाहिए था लेकिन उतना loss नहीं हो रहा है उसे यानि उसकी जो selling price होगी वह इतनी नहीं होगी इससे सस्टी टेबिल है यानि वह आ रहा है कुछ logic समझ में कि एक का 10% का profit दूसरे के 20% के loss को compensate कर रहा है तो यानि हमें यह समझ में रहा है जिस पर प्रॉफिट हो रहा है वह महंगी चीज़ है ताकि उसका profit जादा है और जिस पर लॉस हो रहा है वह सस्ती है इसलिए उसका 20% का loss भी बराबर हो रहा है यह चीज़ समझ में आ रही है बस सिर्फ इतना concept तो question देखे कि 10% का profit 20% का loss भी बराबर हो रहा है तो जिस पर प्रॉफिट हो रहा है वह महंगी चीज़ है इसकी cost जादा है और जिस पर लॉस हो रहा है वह सस्ती चीज़ है इसका उल्टा केस होता कि 10% का loss और किसी का 20% का profit बराबर होता तब हम कहते है यानि loss जो 10% है वह 20% profit के बराबर हो रहा है तो यानि जिस पर loss हो रहा है वह महंगी चीज़ है जिस पर profit हो रहा है वह सस्ती चीज़ है तो इतना दिमाग में आना चाहिए बात question solve करना वह अलग चीज़ है लेकिन question lead करके दिमाग में इतना आ जाना चाहिए अब हमें निकालना सेलिंग प्राइस तो एक तरीखा तो वही equation मना के कर लो आप लेकिन हम इससे सीधे balancing वाले method से कर रहा है तो कोई मुझे यह बताए कि क्या मैं इसको balancing को ऐसे कर सकता हो profit of 10 परसेंट दूसरी टेबिल लॉस ऑफ 20 परसेंट ओवर ओल क्या हो रहा है जीरो ना profit ना loss क्लियर तो इसका distance कितना होगा यहां से यहां तक कितने unit distance हो गया यह 10 और यह कितना हो जागा यानि किस ratio में है यह distance वन इस्टू टू तो इनका जो यह वेटे जोगा यह किस ratio में होगा तो इस्टू वन तो इसकी अगर मुझे selling price 66,000 दे रही है तो क्या मैं इसकी निकाल सकता हूं selling price अगर मैं टी वन को यह 66,000 ले लूं तो यह मैं बता सकता हूं कितना होगा रेशो वन का डबल है इसका हाफ है 33,000 लेकिन 33,000 तो option में भी नहीं है तो क्या गलती कर रहा हम इसमें कोई बता सकता है इसमें क्या गलती करी हमने यह method लगाने में एक पर भी 10% का profit है हमने यह लिख दिया डूसरे पर 20% का loss है यह लिख दिया अन्दा होल नाइधर गेन नौल लॉज जीरो गया यह डिस्टेंस टैन ट्वंटी वन टू यह टू और वन और फिर हमने इसका रेशो लिया कहां गलती हुई हेलो मुझा वाद में आई किसे ने कुछ बताया क्या गलती हुई है बदी में किसे आए वोगे रिश्यों में क्या रहा था टीव यह सेलिंग प्राइज दे रहा थाना जिए शिक्स टेश्टे शेग साओ दे यह लिए है अँग डिया अधा सर आपने तो बोले थे कौस प्राइज होते है रेशियो यह यही गलती है तक होगा कोस्क्राइश ऑफ टी वन इसतु प्राइश औफ टी टू इसका रिचित हुआ हम सैलिंग प्राइस पर नहीं लगा सकते यह चीज़ प्रॉफिट लॉस में जब हम मिक्सर या एलिगेशन वाला या बैलेंसिंग का यह मैथड यूज करते हैं तो इसकी जो वेटेज होती है वो ना तो उनकी यूनिट होती यही चीज हमने देखो उसमें डिसकस किया था कि औरेंजिस से हम अगर कंफ्यूज हो रहा था कि पंद् को टेल बेशने पर 10% तो इबर यह हता उसससे कोई मतल्ब दी allemaal हमें क्या चाहिए यहाँ पर सीपी कि नद आई तो यह जो टेओं करेश्व है यह की कोस्ट ऌंस प्रास्ट तुम्हें मिल या रेश्व तो तुम्हें इसकी cost price निकालनी पड़ेगी, पहले T1 की, कैसे निकलेगी, table 1 into F, हम सीधे multiplying factor यूज करेंगे, तो यह हो जागा, selling price of T1, यह cost हमें निकालनी, multiplying factor क्या, profit of 10%, profit of 10% के लिए क्या होगा, multiplying factor, 11 by 10, 11 by 10, selling price दे रखा है, 66,000, तो यह कितना आ गई, तो cost कितनी आ गई, 60,000, अब हम यह ratio यूज कर सकते हैं, 60,000 is to, second table की cost price is equal to 2 is to 1, तो 2 is to 1 मतलब, यह unknown है, और इधर तुम देख लो कि इसका double हो रहा है, तो इसका double 60,000 होगा, अब इतना ऐसे करके ही जगा, सीधे ratio को देखके दिमाग सा idea लगा लेकरो, क्या होगा, CP इदर जाएगा, 2 इदर आजाएगा, 60 by 2, 30,000, तो यहां इसका double है, तो CP2 का double 60,000 है, यानि CP of table 2 is equal to 30,000, हमें cost price पता चल गई, अब जब cost price पता चल गई, तो हमें पूछा क्या है, उसमें selling price, और second table पे क्या हो रहा है, loss हो रहा है 20% का, तो कौन सा होगा इसका multiplying factor, 20% loss के लिए, 20% loss के लिए, multiplying factor क्या होगा, 4 by 5, 4 by 5, तो 4 by 5, यानि आगे answer 24, तो यह हमारा answer, तो mixture allegation का कर सकते हैं, profit loss में बस ध्यान हमें क्या रखना होगा, weightage क्या होगी उनकी cost price, चलो, इस पर आते हैं, 25% discount offer, result in saving of rupees 37, find a selling price of the article, simple relation है, बस थोड़ा सा दिमाग पर जोड़ देना है, 25% discount पर हमें क्या हो रहा है, 37 rupees बच रहा है, तो उसका selling price बताओ कितना पर, तो हम एक बार फिर से वही बना लें, यह याद रखना चाहिए, सबसे base होता है cost price, इसके बाद आता है markup, markup के बाद यह हो जाता है mark price, यही MRP होता है, सबस्यादर यही price होता है, इस सबस्यादर फिर कुछ नहीं होता है, and then discount, उस पर हम कुछ discount देते हैं, and then here comes selling price, तो यहाँ पर सिर्फ क्या कह रहा है, कि यह जो discount है, 25% का अगर discount मिल रहा है, तो उससे कितने रूपीज सेव हो रहा है, saves, 37 रूपीज, तो बताओ selling price, कितना होगा, तो डिस्काउंट, डिस्काउंट किस पर होता है, डिस्काउंट की बेस क्या होती है, डिस्काउंट इस परसंटेज में, 25% मार्क प्राइस, हम सही यानि यह कह रहा है, 25% अफ मार्क प्राइस इक्वल टू, डिस्काउंट कितना की सेविंग कर रहा है, मार्क प्राइस का 25% जो है, वो 37 बिन है, तो मार्क प्राइस कितना हो गया, मार्क प्राइस कितना हो जाएगा, ठीक है, जब तक कैलकुलेट करने की जरूरत ना पड़ है, तो उसे कैलकुलेट मत करो, 25% बन अपॉन फोर बन रहा है, यह 4 इंटू 37, तो बस ऐसी बोलो कि 37 इंटू 4, नहीं निकालो गएल लिए, एंपी नहीं पूछा ना कहीं भी, जब तक नहीं पूछा हो, तो अगर कई multiplying factor या कुछ है ऐसे, तो उसको ऐसी रहने दो सकता, आगे जाके कहीं कैंसल हो जाए, तो मार्क प्राइस हो गिया यह, अब आप से पूछा क्या है, selling price, selling price और mark price में क्या relation होती है, तो मार्क प्राइस में से, जब discount minus करते हो तो क्या मिलता है, selling price, mark price में से discount minus करोगे तो selling price आएगा ना, कैसर, तो यह हो गिया 37 into 4, और discount हो गिया 37, यह equal to selling price, यह 37 into 3, selling price is this, अब निकाल लो value क्योंगी यह पूछा है तुम से, वन वन वन, यह आगिया हम सर, ठीक है, यह सर, चलो, नेक्स्ट पर आते हैं, what should be the markup percentage, if a trader wishes to make a profit of 10%, in spite of a discount of 10%, अभी जो concept पढ़ा उसी के उपर है, कि अगर हम 10% का discount भी दे, यह 10% discount भी दे दे, तब भी क्या हो, 10% का profit, तो एक तरीखा तो वही है, कि तुम कुछ, CP की cost मान लो, 100, फिर उसके profit से SP, SP से MP निकाल लो, MP और CP से फिर markup निकाल लो, लेकिन यह सब lengthy process है, इसके लिए हमने क्या पढ़ा था, एक shortcut पढ़ा था, हर percentage के लिए क्या होता है, एक multiplying factor की term में हम समझ सकते हैं उसे, हमने इस markup के लिए एक multiplication factor लिया था, एक इस discount के लिए लिया था, और एक इस profit के लिया था, तो हमने इस तरीखे से सोचा था कि देखो, CP को क्या करते हैं, पहले कुछ percentage increase करते हैं, यह होता है markup, तो हमें क्या मिल जाता है, mark price, फिर हम उसको क्या करते हैं, कुछ percent decrease करते हैं, जिसे हम कहते हैं discount, तो हमें क्या मिल जाता है, selling price, तो इन दो percentage को हम multiplying factor से समझ सकते हैं, तो हम लिख सकते हैं, CP into पहला वाला markup इन्टू दूसरा वाला discount, तो हमें क्या मिल जाएगा, SP, भई दो successive percentage change है न, CP और SP में, एक पहले markup किया और फिर discount दिया, यह आ जाएगी relation, और एक relation हम पढ़ते ही हैं, कि भई profit को सीदे SP से relate कर सकते हैं, तो इन दोनों equation से हमें क्या मिल रहा है, इस टाइप के question करने का यह सबसे fast method है, जिसमें कुछ markup, profit और discount, इसके बीच में percentage कुछ change होते हैं, कि इतने profit हो तो कितना discount हो जाएगा, या इतना markup या इतना discount है, तो कितना profit है, या फिर इतना profit है, इतना markup है, तो कितना discount है, सबसे fast यही है, यह team relation आ गई, आप देख लो question में क्या पूछा है, markup percentage, markup percentage कौन से multiplying factors आएगी, इस वाले से, तो बागी दो तुम्हें given होंगे, profit of 10%, या नि यह profit, तो 10% के लिए क्या होगा multiplication factor, 11 by 10, 11 by 10, यह तो हमें निकालना है, इस से हमें percentage पता चलीए, और discount क्या है, 10% discount, तो discount मतलब क्या होता है, decrease वाला, 10% decrease, तो decrease के लिए क्या होगा multiplication factor, 9 by 10, 10 से 10 cancel, multiplication factor for markup कितना आ गया है, 11 by 9, यानि कितने percentage markup हो रहा होगा, अगर 11 by 9 है तो कितने percent markup हो रहा है, यह increase कर रहा है price, तो minus 1 करेंगे कितना आ गया, 2 by 9, 2 by 9 कितना percent है, 23.22, 22.22, 22, sorry, इस तरीखे के direct question आते हैं, direct इसका multiplication तीन factor है, जो दो given होंगे, एक unknown होगा, उसी को निकालना होगा, कोई assumption की जरूरत नहीं की CP को 100 बान के पहले SP, MP निकालते रहा हैं फिर markup निकालने कुछ नहीं, direct ऐसी आ गया, चलो अगले question पर आते हैं, 25% extra quantity, यह अच्छा question है, 25% extra quantity of a commodity for the same price, is equivalent to the discount of what percentage, पहले तो question अराम से पढ़ो, question GMAT वगरे का question है, बहुत अच्छा question है, क्या कह रहा है यह, 25% extra quantity, जैसे आता ना कि सैशे होते हैं, बहुत इस पर 25% extra दे रहा हैं, यह 100 ग्राम का है, इसके साथ 25 ग्राम free है, प्राइस वही रखा, तो अगर कहीं यह ओफर दिया जा रहा है, तो यह कितने percent discount के वराबर है, देखो दो चीज़े हैं इसमें, एक क्या हो रहा है कि commodity पे हमने क्या करा, प्राइस सेम रखे, और customer को क्या कर दिया, 25 परसेंट extra quantity देदी, दूसरा क्या होता है, जितना price है उस पे discount दे दिया, तो क्या दोनों चीज़े सेम है कि अगर किसी को हम 25% price पे यह दे रहा है तो discount भी 25% कह सकते हम उसे, यह कम होगा यह जादा होगा, क्या होगा, यह जादा है, जादा भी दे दिया, आप्शन से भी कुछ हम गैस नहीं कर सकते हैं, चले तो ऐसी सोच के देखो, कि 25% अगर price, सेम प्राइस पे हमें कोई commodity extra मिल रही है, या फिर उसी सेम प्राइस पर हमें 25% discount मिल रहा है, तो कौन से जाद अच्छा होगा हमारे लिए, गैस करके देखो देखो बहुत tricky question है, तो मैं तो यह नहीं कहूंगा, कि एकदम कर लोगे तुम solve, गैस करके देखो कौन से जाद सही लग रहा होगा, कौन से जाद अच्छा होगा है, अब देखो ऐसे question में क्या कर सकते हो, कर लो, assumption से कर लो, मैं तुम यह माल लो कि same price पे पहले हमें, let, hundred gram मिल रहा था, किसी price पर हमें माल लो, x rupees पे हमें क्या मिल रहा था, hundred gram, अब तुम्हें 25% क्या मिल रहा है, extra, extra, extra 25% मिल रहा है, यानि अब, x rupees में तुम्हें कितना मिल रहा है, hundred तो था ही पहले, plus, 25% of hundred यानि 25, यानि अब x rupees में कितना मिल रहा है, 125 gram, clear, अब इस पर देखुर discount, अगर मैं discount percentage निगा लूँ, discount तुम्हें कितना मिल रहा है, यानि 25 gram में से तुम्हें कितना free मिल रहा है, 25 gram free मिल रहा है, हमें discount मिल रहा है, हमें discount मिल रहा है, कितना आगिया यह, 20% यानि 25% अगर कोई community में हमें दे रहा है extra, तो वो discount में equivalent है, किसके 20% ठीक है, ठीक है, यानि कि अगर कहीं रहा है, हमें भी दो offer मिल रहा है, जिसमें कि एक में 25% हमें कोई quantity extra मिल रही है, और एक जगा discount मिल रहा है, तो हमारे लिए preferable क्या है? डिस्काउंट कि लिए रहे हैं या भी नहीं हुआ? सब्सक्राइब समझाज़ें सब्सक्राइब किट्राइब सब्सक्राइब क्यूंट सब्सक्राइब सब्सक्राइब पच्चिस परसेंट या ना तो पच्चिस परसेंट का मतलब चित्ता हो गया 100 ग्राम में कित्ते एक्स्ट्रा मिल गया हमें 25 ग्राम यानि अब सौ रुपए में क्या मिल रहा है 125 ग्राम चीक है अगर यह कि उसको सेल कर रहा होता है तो 125 ग्राम कितने के सेल करता है मैं सौ ग्राम सौ रुपए का था तो 125 ग्राम कितने का होता है 125 ग्राम लेकिन वो तुम्हें दे कितने में रहा है 100 ग्राम है तो कितने परसेंट का हमें डिस्काउंट मिला कितने रुपीस का डिस्काउंट मिला 25 ग्राम 25 जब कि वो था कितने का पैक 125 का प्र डिस्काउंट कितना हो गया है कि 20 परसेंट के लिए कि अगे सर्थ परसेंट जब देखो इसमें और पी क्लियर हो जागी इस चीज़ आइसकीम ऑफ वन सोप फ्री विद अवरी फोर सोप परचेज इस लाउंच पर इंक्रीजिग दसेल वाट इस दा इफेक्टिव डिस्काउंट अगर कहीं ऐसा ओफर है कि चार साबन खरीदने पर एक साबन फ्री तो इसको हम कितना परसेंट डिस्काउंट मानेंगे हैं अगर को अगर कि अगर कि अगर कि अगर कर देखको डिस्काउंट जो भी होता है किस पर मार्क प्राइस पर ठीक है तो ऐसे कोशन में जब भी आएंगे तो सबसे पहले क्या करोगे जितनी भी चीज़ें सबके मार्क प्राइस को एड़ कर लो टोटल मार्क प्राइस निकाल लो फिर उसमें देखो कितना ओफ दिया है अगर अगर माल लो लेट मार्क प्राइस ओफ वन सोप भी एक्स माल लेता हूं एक सोप का मार्क प्राइस कितना है एक्स तो यहां पर हमें कितने सोप मिल रहे हैं है पैसे हैं विल सबस्तेवा है ह Imper綰 को हमें इसमें डिसकाउंट क्या मिला कितने रूपीज के डिसका Ein एक सोप फिरी मिल रहा है एक सोप की जोgraph York यानी की मैं एक कपड़्यक मार्क सबस्राइश धिश्रेक्ट और अचमने पर्संटेज फ होंगा उ अभी एक्स अपॉन इस तरीखे का ओफर को हम कहेंगे कि कितना परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है हमें 20 परसेंट तो जब भी ऐसे कोई चीज दे रहे होगी कि फिरी और उसके साथ यह है तो पहले क्या करो सबका मार्क प्राइज एड कर लो टोटल मार्क प्राइज फिर देखो डिस्काउंट में क्या क्या चीज डिस्काउंट में मिल रही है उसके प्राइज को एड कर लो वह हो गया टोट तो पांच का 500 हो जाएगा 500 पे 100 रुपीस तुम्हें आफ मिल रहें तो वन बाइसे किया था धियान ये रखना है कि डिस्काउंट अलग करके नहीं निकाल देना कि एक सोप मिल रहा था और हम प्राइस दे रहे हैं चार कि तो वन बाइस वर करके निकाल दो कि 25 परसेंट आगी है ये नहीं है ये गलत हो जाएगा तो डिस्काउंट में जितनी भी चीज़ा हम लेके जा रहा है वो चाहिए फ्री है या कुछ है पहले सबकर टोटल एंपी निकालो उसमें से देखो कि कितनी चीज फ्री मिली पिछले कोईशन में भी हमने ये किया था हमने क्या करा पहले हंड्रेट का लिया प्राइस कुछ और हंड्रेट का 125 का पहले पूरा प्राइस करा और उस प्राइस में से फिर जो फ्री मिला था उसको अलग निकाला जैसे यहां चार है तो पहले हम यह कहेंगे कि हमने पांच से लगते हैं तो वो टोटल एंपी है उसके ऊपर जो फिरी है उसका एंपी निकाल लो वो डिसकाउंट है और फिर रेश्ट यहां गलती होने के चांस बस यह हैं कि हम वन बाई फॉर करके निकाल दें इसको तो यह 25 परसेंट डिसकाउंट नहीं एक्चन में कितना परसेंट डिसकाउंट है 20 परसेंट चलो वाट इस वन सिंगल डिसकाउंट इक्वलेंट तु थ्री सक्सेसिव डिसकाउंट तीन डिसकाउंट सक्सेसिव दे रहे हैं तुम्हें 20 प्लस 25 परसेंट प्लस 20 परसेंट तो यह एक सिंगल कितने डिसकाउंट के बराबर होगा 65 नहीं 65 नहीं होगा 65 परसेंट के लिए मैंने पिछली क्लास में बताया है भी ता फार्मूला कि अगर दो बार तुम्हें कोई सक्सेसिव चीज़ दे रही है तो उसका रिजल्टेंट होता है ए प्लस भी नहीं होता साथ में यह एक और टर्म भी आता है इतने परसेंट होता है अगर किसी चीज़ को हम सक्सेसिव ए और बी परसेंट से चेंज कर रहे हैं तो कभी भी डैरेक्ट सम नहीं होगा उसके साथ कुछ ना कुछ यह फैक्टर आएगा लेकिन यहां पर क्या है तीन है तीन के लिए तो आप यह फार्मूला नहीं लगा सक करते हैं इसको करने का तरीखा फिर क्या करेंगा हूँ मल्टिप्लिकरिकेशन वे क्तार सेर्गार तो 20 परसेंट डिसकाउंट है यानि Br taylor your joboph powerless की जаютьका है क्या होगा मिल्टिप्लिकेशन वैक्टर 4 by 5 4 by 5 25% decrease के लिए हो जाएगा सर ऑप्शन पी अभी देख ले कि यह हो गया 3 by 4 25% 1 by 4 1 minus yes फिर 20% है यानि की 4 by 5 उनका कम्बाइन इफेक्ट की मल्टिप्लाई मानलो कोई भी old value थी हमने 3 यह successive percentages decrease कर दिये तो final value यह आ जाएगी इन multiplication factor से multiply करके तो 4 से 4 cancel यह आ गया old value को अगर हम multiply कर दे 12 upon 25 से तो हमें final value मिल जाएगी यानि यह है multiplication factor तो हमें समझ में आ रहा है less than 1 है तो decrease हो रहा है लेकिन कितने percent decrease हो रहा है और अंसर क्या होगा 1 minus percentage में आंसर बताओ कितना होगा किसी को अगर 12 by 25 से कर रहा है तो कितना percent decrease हो जाएगा रहा है इसे 13 by 25 आएगा फिफ्टी तू याएगा अंसर फिफ्टी तू याएगा अंसर फिटी तू यह देखो यहां इसलिए मैं तुमसे पर्संटेज में करवा रहा था कि 12 by 25 इसे 45 multiplication factor है तो डायरेक्ट इसे मत कनवर्ट कर देना पतला 48 परसेंट आई है आंसर में देवी रखा था 48 कि मल्टी प्लिकेशन फैक्टर क्योंकि डिक्रीजिंग है तो हम इसमें से वन में से माइनस करते हैं कि यह हमें मिला 13 by 25 इसको हम percentage में कनवर्ट करते हैं 52 यह कोई ऐसी फॉर्म नहीं थी जो हमें डायरेक्ट यादो टेबिल से तो हंड्रेट से मल्टिप्लाई कर गया हमां पते चलिया 52 पर्सेंट यानि 20 परसेंट प्लस 25 प्लस 20 परसेंट इफेक्टिवली कितना परसेंट का डिस्काउंट है 52 परसेंट तो एक तरीखा यह है करने का दूसरा तरीखा क्या है कि जो हम इस ओल्ड वैलियू को कह रहा है इसको माल लेते हैं कि 100 में तीन सक्सेसिव परसेंटेज है वह हम निकाल लेगे तो हम आंसर बता सकते हैं क्या होगा यहां फाइनल क्या आएगा कि निग्धो शक्सेसिव परसेंटेज डिक्रीज या इंक्रीज में ओडर इंपॉर्टेंट नहीं है याद है हमने यह पढ़ा था order important नहीं होता आप किसी भी पहले किसी भी इन तीन में से कोई percentage पहले लिख सकते हो को इसी बाद में लिख सकते हो कि यहां से भी समझ सकते हो कि भई multiplication factor की multiply है आप पहले 3 by 4 लिख लो फिर 4 by 5 लिख दो उससे कोई फरक नहीं पढ़ेगा तो हम क्या कर सकते हैं जब पहली value होती नॉर्मली हम सबसे बड़ी value लेते हैं ताकि 100 पर यूज हो जाए बागी फिर छोटी percentages बचे तो मैं ऐसे लिख सकता हूं कि 100 को पहले 25% decrease किया उसके बाद जो value आई उसे 20% किया और उसके बाद जो value आई उसे 20% decrease किया तो बताओ 100 में से 25% decrease करेंगे तो क्या आएगा 75 को 20% decrease करेंगे तो क्या आएगा 65 65 60 20-20% of this इसको माइनस करना है कि यह सरो कि सर्मान अगर बेस हम 100 के लिए लेंगे तो फिर तो तीनों को सम मिलके वही परसंटेज आजाएगी यह परसंटेज कम इसलिए होती है कि देखो 65 है यह एक्च्वाइव से 52 बनता ही इसलिए कि पहले 25% की बेस तो यह है लेकिर अब जो 20% decrease हो रहा है वह इसका 20% decrease करना है यह सर तो अब वो 20 नहीं रहा है वो सिर्फ कितना हो गया 15 अभी इसका 20% माइनस कर दो इसमें कितना गया 48 48 यानि 100 क्या बन गया 48 तो कितना डिक्रीज किया हमने इस है 52 परसेंट तो यह तीन successive डिसकाउंड जो है वो equivalent है एक 52% डिसकाउंड ठीक तो हम इस तरीखे से भी कर सकते हैं वन्ना multiplication factor सबसे बढ़िया है उसी से यादत डालो करने की अब उसक्ता अब इस लिए अब कर दो अब आफटर सम्टाइम भी सेलिट बैक एट आट ट्वंटी परसेंट लॉस तो बताव एक टोटल कितना गेंग वा तो कोश्चन में क्या दिया है एक के पास एक बाइक थी 40,000 की उसने क्या करा बी को सेल कर दी कितने प्रॉफिट पे 10% पर पुछ दिन बात क्या हुआ बी ने एक को वापिस बेज दी बट लॉस ओफ ट्वंटी परसेंट तो बताव एक को कितना परसेंट फायदा हुआ एक और दोनों ट्रांजेक्शन में फायदा हुआ पहले में भी और दूसरे में भी तो टोटल एक को कितना फायदा हो रहा है कि तोटल एकी परसंटेज हम ऐसे नहीं कर सकते हम यह कहें कि पहले ट्रांजेक्शन में उसे 10 परसंट का फायदा है और बी ने एक और 20 परसंट लॉस पर बेची है तो हम कहने कि इसे 20 परसंट प्रॉफिट पर बेची है अगर हम इस तरीशे से सोचेंगे तो यह गलत है क्यों गलत है कोई बताएगा इसका लॉजिक सीधर थर्टी क्यों नहीं आ रहा रहा कि तरुकि बेस बदल जाते हैं सर फिर हम 44,000 लेंगे वेरी गुड यह जो 10 परसंट है इसका बेस 40,000 है लेकिन यह जो 20 परसंट जो हम कह रहा है कि बी को लॉस हो रहा है यह 40,000 पर नहीं हो रहा है यह किसी और इमाउंट पर हो रहा है कि यहां यह दोनों परसंटेज की बेस अलग है इसलिए हम पहली बात तो ऐसे डारेक्ट कभी भी नहीं कर सकते तो क्या करें इसे क्वेशन में 40,000 10% प्रॉफिट के बाद कितनी हो जाएगी बी को कितने में मिली बाइक 40,000 की बाइक 10% प्रॉफिट पे बेची तो क्या हो गए बी को कितने में मिली गए 44,000 44,000 10% प्रॉफिट मतलग 11 by 10 से मल्टिप्लाई कर दो यह आ जाएगा अब 20% का लॉस 20% लॉस के लिए क्या लेले मल्टिप्लिकेशन वेक्टर 4 by 5 4 by 5 तो 4 by 5 किस से मल्टिप्लाई करके देखो क्या रहा है देखो 5 से डिवाइट करना है 5 से डिवाइट का मतलब है डबल करो और एक 0 कम कर दो यानि 8800 8800 इंटु 4 तो दो 0 तो आएंगे लास्ट में 88 इंटु 4 मतलब 88 का डबल 176 और उसका डबल 176 का डबल 42 352 352 अब इस पूरे ट्रांजेक्शन में हमें तीनों कॉस्ट पता चल गई एने जित्ती की बाइक थी कोशन में दिया था फिर बी को इसमें बेची 44,000 की 44,000 की और बी ने एको फिर वापिस 35,200 की तो इसमें एको कितने परसेंट का प्रॉफिट हुआ कितने रुपेस का फायदा हो गया उसे इस ट्रांजेक्शन में कितना फायदा हुआ एको इस ट्रांजेक्शन में कितना फायदा हुआ तो फोट होजन्ड एक्षिंड फोट थाॉजन्ड एक्षिंड ने कितना फोट ताउजन्ड यह एट तो हमें पता है परसंटेज का क्या होता है टोटल जो प्रॉफिट हुआ डिवाइड बाइस सीपी इंटू हंड्रेट परसेंट कि क्या लेंगे इसमें और प्रॉफिट किता लेंगे दोनों वेल्यूस बता हो जारे क्या होगी अजब प्रॉफिट 12,800 लेंगे ट्वेल थाउजन एट हंड़ेड या एक्टी एट हंड़ेड वस पूर और फॉर प्रॉफिट तो फॉर्टी थाउजन्ट होगा यह तो किलियर है यह सर्थ देखो ए ने बी को बेची और बी ने फिर वापिस एको तो क्या यह टोटल प्रॉफिट 12,800 काउंट होगा या 8,800 काउंट होगा क्या काउंट होने चाहिए है क्या काउंट होने चाहिए है इसे 12,800 काउंट है 12,800 काउंट है देखो यह जो बाइक थी औरिजनली किसकी थी एक ही थी ना ए ने बी को बेची और उसने 4000 का प्रॉफिट ले लिया 4000 उसके पास आ गए अब जब बी उसे 20% के लॉस पे बेच रहा है 20% के लॉस पे बेच रहा है यानि वो उसे कितने की खरीद रहा है 35,200 की तो 44,000 के रेफरेंस से करेगा या अपने जो 40,000 की बाइक थी उसी के हिसाप से करेगा प्रॉफिट कैसे निकालेगा भी 4000 तो वो पहले से ही प्रॉफिट में जो 44,000 की जो बाइक कह रहा है उसका 4,000 की प्रॉफिट तो उसके पहले से ही है जब उसने उसी बाइक को 35,200 में खरीदा तो वो उसको कितने का फायदा हुआ बहुँ चालिस की तो उसकी बाइक थी पहले से वो क्या कहेगा कि मुझे कितने का फायदा हुआ जो कुछ डबल काउंटिंग नहीं होगी इसमें एक बार 40 से 44,000 उसने 4000 ले लिए प्रॉफिट के अब जब वही बाइक वो वापिस 35,200 की खरीद रहा है तो वो अब जो काउंट करेगा वो अपने वही रेफरेंस से काउंट करेगा कि मुझे कितने की कम की मिली 42 सो की मैं तुम इस तरीके से सोचो कि तुमारे पास कोई चीज़ है अब तुम वही चीज़ को औरीजिनल अपनी जो कॉस्ट थी अगर उससे 20 रुपए कम ले रहा हो तो तुम अब क्या कहोगे कि मुझे कितना फायदा हुए इस ट्रांजेक्शन में 20 काउंट करोगे या जो सो रुपए बढ़ा के वेचि फिर 120 का होगे अगर ये चीज़ एटू बी जाती और बी टू सी जाती तब हम ऐसे काउंट करते हैं लेकिन ये चीज़ वापिस उसी के पास आ रहे हैं तो अब उसके लिए जो रेफरेंस रहेगा वो उसकी पहले वाली ही कॉस्ट रहेगी तो कि उसका प्रॉफिट तो वह पहली ले चु कि उसी की चीज़ घुम के वापिस उसी के पास आई है अगर इस कोशन में एटू बी और बी टू सी होता तो फिर अलग चीज़ हो जाती है कि लिए हो रहा है ये पॉइंट इसके एट्टी एट हंड्रेट के चार हजार तो पहले से ही एके पास है आप ब्राफिट कम हो रहा है वो सिर्भ उसके जो 40,000 जो उसकी रेफरेंस प्राइस थी जो बेस प्राइस प्राइस पी जितना एक खरीद रहा था उसे जो A ने लिया था मतलब 40,000 की बाइक लिए उसने B को बेचा तो 4000 का प्रॉफिट मिला जब उसने वही बाइक 35,200 की वापिस ली तो उसे कितना फायदा हुआ वे 40 की तो थी ना वो तो वो क्या कहेगे कि मुझे इस ट्रांजेक्शन पे कितना फायदा हुरा 4800 का तो इस सेकंड स्टेप में एक का प्रॉफिट जो है वो 4800 है पहले स्टेप में 4000 का प्रॉफिट दूसरे स्टेप में 48 तो टोटल प्रॉफिट आ रहा है उसे 88 प्रॉफिट परसंटेज जो बनेगी वो बनेगी 22 पर ठीक है इसको देखो परसंटेज चेंज से तुम सोच सकते थे पहले जो ट्रांजेक्शन है A to B जब उसमें सेल किया तो कितने परसंट का प्रॉफिट हुआ 10 परसंट तो हम यहां लिख सकते हैं A को कितना प्रॉफिट हो गया 10 परसंट जो दूसरा ट्रांजेक्शन है उसको देखो इस तरीखे से सोचो कि A पहले तो 10 परसंट इंक्रीज करके दे रहा है B को और फिर 20 परसंट डिक्रीज के बाद वो खुद ले रहा है ठीक है तो यह सक्सेसिव परसंटेज चेंज देखो एक प्लस में है और एक माइनस में है तो किसी को अगर हम 10 परसंट इंक्रीज करके फिर 20 परसंट डिक्रीज कर दे तो इफेक्टिवली कितना हो जाएगा वो फार्मूले से निकालना सक्सेसिव परसंटेज वाले से ए प्लस बी प्लस ए इंटू बी अपॉन हंड्रेट ए पहले है 10 परसंट का इंक्रीज और फिर डिक्रीज है 20 परसंट का बताने एफेक्टिवली कितना परसंट डिक्रीज हो रहा है क्या हो जाएगा 10 माइनस 20 और यह मल्टिप्लाई वाले फेक्टर यानि 10 इंटू माइनस 20 अपॉन हंड्रेट तो यह यह 10 माइनस 20 माइनस 2 माइनस 12 सक्सेसिफ चेंज के तरीखे से सोच रहा हूँ मैं देखो पहले ट्रांजेक्शन में तो 10 परसंट का प्रॉफिट है उसे इतने पार्ट में दूसरे पार्ट को मैं देखना चाहरा हूँ कि उसे कितने कम पर मिली बाइक तो कितने परसंट कम पर मिली वो 12 परसंट यानि उसे जो टोटल फायदा हुआ पहले में उसने 10 परसंट जादा पर बेचा और दूसरे स्टेप में 12 परसंट कम में खरीदा तो टोटल जो उसे फायदा हो रहा है वो कितने परसंट हो रहा है 22 चलो आगे चलते हैं इसे रहने देते हैं अभी नेक्स्ट टॉपिक पर आ जाते है नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है प्रॉफिट लॉस का लास्ट टॉपिक है वो है इसमें हम क्या लेते हैं कि जो बैलेंस है मतलब तराजू जो है या जिस रीडिंग पर वो देराए स्केल जो है वो क्या है फॉल्टी है मतलब कुछ उसके अंदर प्रॉब्लम है तो प्रॉब्लम दोनों तरीखे की हो सकती है कि वेट जो एक्चुल वेट है उससे जादा द दिखा रहा है अगर एक्चुल वेट से जादा दिखा रहा है तो किसे फायदा है शॉप कीपर को या कस्टमर को तो कि देखो शॉप कीपर के लिए यह चीज अच्छा से समझ लो कि शॉप कीपर की के रेफिरंस से अगर हम देखेंगे चीजों को तो उसकी कौस्ट क्या है शॉप यह कॉस्ट क्या चीज होगी actual weight of the goods given यानि actual जो actual उसका समान जा रहा है वो उसकी क्या है? cost है और उसकी earning क्या है? earning है उसकी reading on the balance यानि customer किसके हिसाब से pay करता है? जो भी उसे balance पे दिखता है weight उसी के हिसाब से customer pay करता है कोई भी चीज़ खरीब में पे तो जब हम shopkeeper के हिसाब से चीज़ों को देखेंगे तो shopkeeper की cost क्या होगी? जो की actual weight जा रहा है उसके पास से जैसा अगर मालो बिल्कुल सही हमारा balance है तो एक kilo उसमें weight दिया तो जो उस एक kilo की cost आई उसे वो उसकी cost है और उसकी earning क्या है? जो customer ने scale देखते scale पर उसे एक kilo दिख रहा था तो उसे एक kilo के पैसे भी है वो उसकी earning है यहां तक तो clear है अब अगर balance गड़बर हो जाता है कभी-कभी गलती से भी हो जाता है problem और कभी-कभी cheating भी करते हैं तो उसके हिसाब से भी होता है दोनों cases हम पढ़ेंगे इसमें तो उसमें क्या होगा? अगर weight कम है और reading जादा शो हो रही है तो उसका जो actual weight जा रहा है वो तो कम जा रहा है लेकिन वो जो customer से पैसे ले रहा है earning जो ले रहा है वो जादा ले रहा है तो फाइदा किसको हो जाता है? शॉप कीपर को और अगर इसका उल्टा हो जाए कि scale पे actual में weight तो जादा है लेकिन scale पे कम शो हो रहा है तो आप शॉप कीपर का क्या होगा? cost जादा हो जाएगी जो actual weight जा रहा है वो जादा है और जो customer पैसे दे रहा है वो balance देख के दे रहा है वो कम हो गई तो ऐसे कि इसमें shopkeeper को क्या हो जाएगा? loss हो जाएगा ठीक तो shopkeeper के perspective को समझ लो क्योंकि जात्तर क्या होता question में shopkeeper के हिसाब से ही पूछा होता कि कितना फायदा हुआ या loss हुआ customer के हिसाब से नहीं पूछते लेकिन customer की अगर हम बात करें, तो customer की cost क्या है? actual amount paid which will depend on the reading of the balance customer के लिए cost वाला part क्या है? जितने वो पैसे दे रहा है reading देख के और उसकी earning क्या है? जितना वो समान लेके जा रहा है देखो ये दो वर्ट को clear कर लो, तो confusion नहीं होगा cost और earning हम अभी multiplication factor बनाएंगे इसके तो ये ध्यान लखेंगे कि profit के लिए हम cost और earning को relate करेंगे तो shopkeeper के लिए cost क्या है? फिर से समझ लो, जो की weight actual में जा रहा है और उसकी earning क्या है? जो की balance पे reading शो हो रही है क्योंकि customer उसी हिसाब से pay करेगा जो balance पे शो हो रहा होगा customer के लिए क्या होगा? customer की cost क्या है? जितने वो पैसे दे रहा है, वो उसकी cost है और उसकी earning क्या है? उसकी earning क्या है? जो वो समान लेके जा रहा है एक्चुल वेट नहीं कि लिए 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 कुछ पूछना है किसी को किलियर है यह पॉइंट यह से तो पहला पॉइंट तो तुम्हें यह याद रखना है कि किसके प्रेस्पेक्टिव से पूछ रहा और उसके लिए कॉस्ट और अर्निंग क्या है दूसरा पॉइंट है कि हम कभी भी यह एजियूम नहीं करेंगे शौट कीपर विल ऑल्वेज भी एट एडवांटेज अल्लेस एंटिल कुश्चन में दे रहा का वह बात अलग है वन्ना हम न दोनों तरीखे के केस हो सकते हैं फॉल्टी बैलेंस है तो दोनों चीज़े हो सकती है यह भी हो सकता है कि एक्च्वल वेट से कम दिखा रहा है या फिर एक्च्वल वेट से जादा दिखा रहा है तो इस तरीखे से हम रिलेट करेंगे कॉस्ट और अर्णिंग को यह मेंन पॉइंट है हम आटोमेटिकली यह नहीं मान लेंगे कि जब भी ऐसे फॉल्टी बैलेंस का कुश्चन आ रहा है तो जो कॉस्ट है वो कम होगी और अर्णिंग वाला पार्ट जादा होगा हम आटोमेटिकली यह नहीं माल लेंगे कि जो लोईर वैलियू है वो कॉस्ट है और हायर इर्णिंग है इस पॉइंट को किलियर हो रहा है? यह सिर आपने कराया भी दर स्वेश्टन पर्सेंटेजिस में एक में फ्राफिट हो रहा था, एक में लॉस हो रहा था तरहा था अब उसी को थोड़ा एक्सटेंड कर रहा है तो यह कहने का मतलब यह है कि कोशन में अगर किलियर ली दे रहा है कि भई प्रॉफिट बना रहा है वह अपना इस तरीके से तो बात अलग है वहना हम हमेशा कोशन के हिसाब से देखेंगे कि कौन सा पोडिशन कॉस्ट है और कौन सा अर्णिंग है हम यह short cut नहीं कलेंगे कि वह शॉबक그ीपर है faulty balance का question है तो शॉबकीपर को फायदा ही हो रहा हщёका तो जो कोस्ट की कम value आ रहे इसको काई दो कोस्ट है और जो जाधा value आ रहे इसको वैश्वेंग्रिद है जैसे कि शॉपकीपर ने क्या करा गुड में मिक्स कर दी इंप्यूरिटी या मिल्क मैन क्या कर रहा है वाटर के अंदर पानी मिला रहा है या कुछ गुड्स जो हो गए वो रैट्स में खा लिए एक गेड्स ब्रोकिन मतलब जो इस तरह के पोर्शन है उसके लिए हम यह कॉं इस गुड्स के देराखा पहली लाइन में कि एक ट्रेडर है वो उसी रेट पर बेज देता है जिस पर भू खुरीदता है तो अगर सिर्फ इतनी लाइन होती तो तो ना तो उसे प्रॉफित होगा ना ही लॉस होगा भी तो ले कर लेके आया उसना उसी रेट पर बेज दिय लेकिन आगे क्या दिया है? तो अब उसे प्रॉफिट किसकी वज़ा से हो रहा है? तराजू तराजू की वज़ा से और वो तराजू में क्या हो रहा है? 100 ग्राम्स कम कर दिया 100 ग्राम्स कम कर दिया यानि कि अगर उस पे एक किलो दिख रहा है यानि 1000 ग्राम्स दिख रहा है तो वो एक्चुल में कितना है? 900 900 ठीक यानि उसने ऐसा बैलेंस यूज़ कर रहा है जो कि 900 हम एक्चुल अगर उस पे वेट रख रहा है है तो वो स्केल में किया दिखा देता है 1,000 गरम वन-केजी तो उसको प्रॉफिट यहां से हो रहा है बाकि कि उसका रेट किया है जिस रेट पर खरीद । उसी रेट पर बेच रहा है है तो उसफे कितने पर्संट प्रॉफिट हो रहा होगा तो देखो इसको करने का पहले हम समझ लेते हैं क्या बेसिक तरीका उसके बाद हम इसके लिए भी एक मल्टिप्लिकेशन फैक्टर करेंगे माल लो उसने क्या करा जो भी समान खरीदा है वो CP हम ले लेते हैं X पर केजी तो उसका सेलिंग प्राइस भी क्या है X पर केजी तो क्या दे रहा है सेम रेट पर बेच रहा है तो इसी पर सेल कर रहा है अब उसके पास से कितना जा रहा है 900 ग्राम तो उसकी जो कॉस्ट पढ़ लाई है वो कॉस्ट कितनी है अब कि पर ग्राम पर ग्राम कर लो रेट कन्वर्जन नहीं करना पड़ाएगा छोड़ो जब को यह क्या लिखा है यह कॉस्ट प्राइस लिखी वो जो समान खरीद रहा है वो किस रेट पर खरीद रहा है एक्स रुपीज पर ग्राम और सेल कितने पर कर रहा है एक्स रुपीज पर ग्राम तो कॉस्ट अब हम किसकी बात कर रहे हैं तो कितना समान जा रहा है इस केस में हमारे में तो के लगव हुए उसके पास से तो 900 गया है तो उसकी कोस्ट क्या हो जाते हैगी 900 लिए के सिएग्स लिए पते ही लुद्स यह श्यक्ताइब जा कंगा तो तुम अगर दुकान पे जाओगे तो किसाब से पैसे देता है उसके श्केल देटा नुब देटा हो तो मैं अब मालें की वह तो मैं एक्टुल फोट नीघ्ट नहीं पता तो जरूद का हुआ ना उस साम है आज़ा है captiveर Som menstrual किर मिनकंञ्च अ intरिफ अ क्या देखके देटा है जो की lift अगर उस पेbère की श मोंनिए की एक लू यानि nhất वन नींटिया कोस्ट प्राइस घैस में तो कोस्ट में भी एकस आगया और सेलिंग में भी एक्स पर केजी आगिया तो टोटल उसकी कॉस्ट कितनी हो गई 900 एक्स और टोटल अर्निंग कितनी हो गई कि 1000 तो कितना प्रॉफिट हो जिया हंड्रेड एक्स तो प्रॉफिट पर्संटेज कितनी हो गई हंड्रेड एक्स अपॉन बेस में क्या आएगा नाइन हंड्रेड गुर्ड बेस में हमेशा कॉस्ट रहेगी इंटु हंड्रेड पर्संट तो यह हो गया वन अपॉन नाइन वन अपॉन नाइन इस को 11.11 यानि ऐसा कोई बैलेंस है जिसमें की वन नौ सो ग्राम के एक हजार देख रहे हैं तो कितना फायदा हो रहा है उसे शौप कीपर को 11.11 ठीक अच्छा कोई यह बता सकता है कस्टमर को कितना लॉस हो रहा होगा कि अच्छा करेंगा लॉस परसंटेज अच्छा की लॉस परसंटेज आ है यह यह जो तैन परसंट कस्टमर की लॉस परसंट है यह एए ऐसा कि मैं भई शौप की पर की परसंटेज रहा है यह जितने वह पैसे दे रहा है वह कितने पैसे दे रहा है वह तो एक किलो मानना है ना 1000 x और वह ले के कितना जा रहा है 900 900 x कस्टमर की अर्णिंग क्या होती जितना वह समान लेकर आया वह 900 ग्राम लाया एक ग्राम की कॉस्टी एक्स तो 900 एक्स तो लॉस एमाउंट तो सेम है लॉस उसे भी 100 एक्स कई गया बट उसके लिए जो कॉस्ट है यह बेस है तो हंड्रेड अपॉन थाउजंट यानि की टैन परसे नॉर्मली ऐसे कुश्चन में कस्टमर की नहीं पूछते हैं शॉपकीपर पर जिये तो शॉपकीपर से ध्यान रखो उसकी कॉस्ट क्या है जो एक्चुल वेड जा रहा है उस कि लिए यह देखो यह परसंटेज इंक्रीज डिक्रीज वाला वही कॉंसेट है यह मान लो शॉपकीपर है और यह कस्टमर है शॉपकीपर कस्टमर को बेच रहा है कितने प्रॉफिट पर 11.11 परसेंट यहीं 11.11 परसेंट इंक्रीज तो कस्टमर के रैस्पेक्ट में कितने डिक्रीज होगा इंक्रीज और डिक्रीज वाला क्या था 11.11 इस कितना होगा फ्रेक्शन में वन अपॉन नाइन अगर किसी वैल्यो को हम वन वाइण से इन्क्रीज कर दें तो औरिजणर वैल्यो पर आने के लिए कितना डिक्रीज करना पड़ेगा कि यहाँ नहीँ फार्मूला एन बाइड से अगर इंक्रीज हो रहा है तो ओरृजनल के लिए किते उसको increase हो रहा है तो किते decrease करना पड़ेगा 1 upon 9 plus 1 1 upon 10 यानि 10% इसलिए percentage कभी भी ऐसे नहीं होता कि A से 20 इतना percent increase या decrease है तो B2A वापस वही हो जाएगी उसी के लिए हमने यह formula पड़े थे Profit Loss percentage decrease ही है वही चीज़ कर रहा है अब आते हैं next पर अब क्या कह रहा है ट्रेडर सेल सेटा markup of 10% अब उसने क्या करा markup भी कर दिया यानि जितने का उसने समान खरीदा वो उसकी cost price है उसको वो 10% increase करके बेच रहा है एंड एड़ सेम टाइम यूजिज़ अवन केजी डेट वेज ओनली 900 ग्रांड कि फाइंड इस प्रॉफिट परसेंटेज तो हम पहले cost निकालते हैं shopkeeper को cost कितनी पढ़ लाई है अगर वो सिर्फ 900 की बात कर रहा है तो हम ले लेते हैं 900 इंटू एक्स अर्णिंग कितनी हो रही है पहली बात तो वो 900 के क्या दिखा रहा है 1000 यह किसकी वज़ा से है faulty balance की वज़ा से faulty balance की वज़ा से क्या चेंज जा रहा है 900 के क्या बन गए 1000 है न वह एक्च्वल उसमें 900 ग्राम है लेकिन customer क्या समझ रहा है 1000 तो वह कितने पे करेगा 1000 इंटू एक्स इंटू यह जो 10 परसेंट है वह एक्च्वल में इतने पे करेगा अब क्या हुआ यह जो कॉस्ट प्राइस की customer मतब शॉप कीपर जितने पर समान खरीच के लाया था उसमें भी उसने क्या करा यह कितने परसेंट इंक्रीज कर दिया 10 परसेंट यानि दो जगा से उसको फाइदा हुआ एक उसने जितने की समान खरीच के लाया था उस पे अपना 10 परसेंट इंक्रीज करके बेच रहा है वह और दूसरा क्या कर रहा है एक बैलेंस भी लाया है जो कि 900 को कितने शो कर रहा है 1000 ये दो फायदे हुए उसे तो इसकी टोटल कॉस्ट कितनी हो गई 900 X और अर्निंग कितनी हो गई ये सही है गया 1100 X ठीक है इसमें दो चीज़े है एक तो वही बैलेंस है 900 को 1000 दिखाने वाला और दूसरा क्या है कॉस्ट देखो दो एंड है एक तो वो कॉस्ट यानि जो समान जिस रेट पर उसने खरीदा वो है CP और उस पर क्या करा 10% MarkUp कर दिया यानि 10% increase कर दिया उसे तो कस्टमर एक तो इंक्रीस किये वे रेट दे रहा है और जो समान खरीद रहा है वो हजार मान के खरीद रहा है जब कि एक्ट्वन में कितना था वो 900 तो उसके पास से जो total cost जा रही है मतलब जो custom shopkeeper का खर्चा हो रहा है वो 900X का हो रहा है और earning कितनी हो रही है 1100X तो total profit कितना हो रहा है इस बार उसे 200X तो profit percentage किती होगी 200 upon 1100 oh sorry 900 X into 100% कितनी आगई profit percentage 2 by 9 2 by 9 is 22.22 यानि अब उसे किता profit होगी है 22.22 के लिए रहे हैं तर एक तरफ cost होगी यानि जिस rate को समान खरीदा रहा और कितना समान है actual जो जा रहा है वो उसकी cost हो जाएगी earning में क्या हो जाएगा जितना वो show कर रहा है और किस rate पे show कर रहा है होगी 10% increase किया तो वहाँ पर increase markup price इसमें हम thousand में लगाएंगे न क्योंकि सर वो तो यह तो weight है न यह सर यह weight है यह मैंने x पर gram ले रहा किया है यह सर यह सर मदब सर मदब अगर तो यहां भी थाउजंट होता और यहां भी थाउजंट होता यह मारकप ऐसी रहता एक्स इंटू जैसर मारकप तो कॉस्ट पर हो रहा है न उसका वेट से मतलब नहीं है वो तो कॉस्ट इंक्रीज हो रही है अब इसे देखो question करने के लिए ऐसे कई सारी चीज़े हो सकती कि लॉस हो गया कहीं discount से करीदी कोई किस टूड गई तो ऐसे जितने भी cases होंगे हम ऐसे नहीं करेंगे बार बार यह सिर्फ समझाने के लिए कर रहा हूं मैं तुम्हें इसके बाद हम क्या करेंगे हर एक के corresponding एक multiplication factor ले आएंगे फिर हम डायरेक्ट उसके multiplication factor से multiply करके बता देंगे कि overall उसको कितना profit हो रहा है जैसे की faulty balance faulty balance के लिए अगर मैं multiplication factor लूँ मादलो fb लिख रहा हूं तो कितना होगा उसकी value इस चीज में यह याद रखना कि जिसमें profit हो रहा होगा तो उसमें multiplication factor की value 1 से बढ़ी होगी यह चोटी होगी profit के लिए बाइटर देन वन होगी जैसे तुम्हें balance से समझ में आ रहा है कि वन केजी है लेकिन rate कर रहा है 900 ग्राम पर तो तुम्हें समझ में आ रहा है कि फायदा हो रहा है तो तुम यह values इस तरीखे से लिखोगे कि तुम्हें पता चल जाए कि वन से बड़ी value आएगी तो यहाँ पर थाउजन की चीज है थाउजन अगर ग्राम है एक्चुल में कितना था वो 900 ग्राम कि अर्णिंग कितनी है उसकी अर्णिंग की सेट से निकालते हैं अगर अगर कि देखो इसके निया मल्टी इदर मैं लिख लेता हूं नीचे बना देता हूं फॉल्टी वेक्षित के लिया है इस तरन्जेक्शन और इसकी वैल्यव होगी सिख्यान प। कि प्रॉफिट हो रहा है यह सर तो देखो इसकी वेल्यू हम इस तरीके से ले लेंगे की अपॉन नाइन हंगे यह उसकी कॉस्ट है और यह उसके अर्णिंग है कॉस्ट उसके एक्चुल वेट पर डिपेंड कर रही है जो की रीडिंग शो कर रहा है मैं तो फॉल्टी बैलेंश के लिए हमारा मैल्टिपलिकेशन फेक्टर हो जाएगा इसमाइश के तो मारक अब तो तुम्हें सीधे दे रहा है तैन परसेंट तो तैन परसेंट इंक्रीज के लिए कितना होगा मल्टिप्लिकेशन फेक्टर 11 अपॉन 10 11 अपॉन 10 तो ओवर अल जो प्रॉफिट हो रहा है वो इन दो चीजों की वज़ा से हो रहा है तो इनके मल्टिप्लिकेशन फेक्टर को मल्टिप्लाई कर दो क्या गया है 11 वाइन 11 वाइन का मतलब कितने परसेंट प्रॉफिट तो हम इस एप्रोच से करेंगे कुश्चन यह जो एक्स और यह सब मैं तुम्हें समझाने के निए अभी बता रहा हूं आगे से जो कुश्चन होंगे उसमें सीधे तुम्हें क्या करना है कि किस-किस की वज़ए से प्रॉफिट या लॉस हो रहा है सब को एक मल्टिप्लिकेशन फैक्टर की फॉर्म में चेंज करते चले जाओ आंसर मिल जाएगा कि लिए तो बैलेंस के लिए डायरेक्ट है जितना अर्मिंग यानि जितना वो शो कर रहा है डिवाइड वाई एक्ट्वल अच्छा यह देखो थोड़ा सा अला कुश्चन था इन समर्स ऑल मेटलिक मीटर स्केल एक्सपेंड वाई टैन परसेंट वो क्या कह रहा है कि जब भी समर्स आते हैं तो क्या होता है जो स्केल होते हैं मेटल के बने होते हैं गर्मी में क्या होता है मेटल एक्सपेंड होता है तो टैन परसेंट वो इंक्रीज हो जाते हैं तो बताओ प्रॉफिट कितना होता है क्लोथ ट्रेडर को इन समर्स अगर वो मेटलिक मीटर स्केल से मेजर करता है क्लोथ और वो मार्क अगर मैं इसको देखो एक्स वाले से बार और कर लेते हैं चलो इसकेल एक्सपेंड होने पर क्या हो रहा है जो क्लोथ ट्रेडर है अगर वह मालूब वन मीटर या हंड्रेट सेंटीमीटर ले लेते हंड्रेट में सामें हंड्रेट सेंटीमीटर वह यह सोच रहा है कि मैंने कितना ट्लोथ मेजर किया हंड्रेट सेंटीमीटर लेकिन एक्ट्वल में कितना हो गया वह 110 क्योंकि वही metal expand होके क्या हो गया बड़ा हो गया तो actual में उसने कितना measure कर दिया 110 तो यहां पर उसे फायदा हुआ या loss हुआ loss हुआ loss हुआ उसका जादक load जा रहा है और वो पैसे कितने के लेगा 100 के तो यहां पर उसकी cost क्या हो गई cost होती है जो actual weight यह actual समान जा रहा है उसके यहां से तो actual में उसका कितना जा रहा है समान 110 ठीक है into x मान लेते हैं हम उसकी cost price कि पर centimeter उसकी x थी cost और उसकी earning कितनी हुई 100 into x customer कितने के देगा वो तो 100 centimeter की पैसे देगा ना 100 into x नहीं है देखो इस बार उस वो markup करके बेच रहा है 10% का markup 10% का markup मतलब 11 by 10 मतलब जिस cost पर वो खरीद रहा है उसमें 10% increase करके बेच रहा है वो तो ये भी कितना आ गिया 110 x ये भी कितना आ गिया 110 x यानि ऐसे transaction पर उसे ना तो profit हो रहा ना ही loss हो रहा है उसने जो 10% increase किया था markup वो क्या हो गया metal के scale से जादा समान चला गया तो दोनों वहाँ पर balance हो गया दूसरे लुग अब इसको देखो multiplication factor में कैसे करते हैं ये जो तुमारे scale की वज़े से गड़बड हुआ मानलो fs तो वहाँ पर earning कितने की हुई उसकी उपर देखो earning लिखते हैं और नीचे लिखते हैं उसकी cost इस बार तुम्हें वैसे भी पताए कि इसकी वज़े से क्या हो रहा है लॉस हो रहा है तो इसकी value जो होगी वह less than 1 होगी तो कितने reading पर earning हो रही earning कितने पर हो रही है उसको 100 पर और actual कितने जा रहा है cloth 110 यानि इसका multiplication factor हो गया 10 by 11 दूसरा है markup markup तो पता 10 percent increase के नहीं है इसकी value क्या हो जाएगी 11 by 10 तो overall profit इन दोनों का multiplication होता 10 by 11 into 11 by 10 1 आ रहा है 1 का मतलब no profit no loss तो दिमाग में multiplication factor बनाने की डालो इस टाइप एक दम हो जाते है multiplication factor से जैसे इस पर आते हैं देखो milkman mixes water equal to 16.66 percent of the milk that he has further he sells at a markup of 20 percent find his profit percentage if water is available free of cost यानि water के हम कोई cost नहीं मानेंगे free मानेंगे तो वो कितना increase इस कितना पानी मिला रहा है 16.66 percent 16.66 percent को हम मान सकते हैं one upon six अगर हम milk ले ले six liter तो उसमें कितना water rate करेगा वो one by six of six यानि one liter rate करेगा ठीक है अब हम मान लेते हैं कि milk की cost तो कॉस्ट क्या होगी milkman के लिए जित्ता उसका milk जा रहा है customer को जित्ता वो milk दे रहा है यह total milk के होगी है seven liter लेकिन seven liter में milk कितना है six तो कॉस्ट किसकी है सिर्फ milk की ना उसमें पानी की तो कोई cost नहीं है पानी को तो इस question में दिया हुई कि free of cost मानना है तो हम मान लेते हैं six into x गुड कस्टोमर को कितना बेचा seven liter तो six का पहली बात यहां seven हो गिया और जो रेट किस रेट पर बेचा mark up of twenty percent यानि x into six upon five one upon six upon five तो यहां से हम profit percentage निकाल लेंगे अब इसको हम करेंगे multiplication factor से हमें क्या निकालना है total profit कितना हुआ कितने factor आएंगे यहां पर दो एक तो जो उसमें पानी को mix किया माल लेते हैं डबलू लिख लेते हैं पानी mix करने की वज़े से और एक mark up की वज़े से तो यह डबलू पानी मिलाने से उसे profit हो रहा है या loss हो रहा है पानी मिलाने से profit हो रहा है तो क्या इसकी value इस fraction की value क्या आएगी जल्दी से बताओ इसकी factor की उपर लिखो earning नीच आएगी cost कॉस्ट कितने की पढ़ लाई है उसे 6 लीटर मिल्क की और बेज कितने कर आए वो 7 लीटर का तो water मिलाने की वज़े से जो factor आएगा वो क्या होगा 7 by 6 या फिर हम इसको 16.66 को समझ सकते हैं कि 16.66% increment हो रहा है तो 16.66 is 1 by 6 का increment is 7 by 6 तो यह factor आगिया है किसकी वज़े से पानी मिलाने की वज़े से और mark-up की वज़े से mark-up of 20% 20% का mark-up निए 6 by 5 यह 6 से 6 गया profit factor की value किती आ गए 7 by 5 यानि किते percent profit हो रहा होगा तो अगर वो पानी में ऐसे इतना water मिला रहा है और फिर mark-up करके बेच रहा है तो total profit किता हो रहा है उसे 40% ठीक तो यह देखो multiplication factor से यहां पर हमें बहुत help मिल रही ऐसे question में तो हम क्या करेंगे जितने भी ऐसे cases बनते रहेंगे सब के multiplication factor लिखते जाएंगे सब को multiply कर देंगे तो हमें एक final overall profit मिल जाएगा बस दिहान हमें यह रखना है कि जब भी profit होगा तो multiplying factor को greater than one लेना जब भी loss होगा तो less than one जैसे यह question है बात है selling at a 20% higher rate as compared to the rate of purchase a shopkeeper is able to make a profit of only 10% due to his faulty balance अब की बार balance दूसरे तरीखे का है उसकी वज़े से उसे क्या हो रहा लॉस हो रहा है तो वो क्या कह रहा है कि हमें कितने पर बेच रहा है वो 20% higher rate यानि की markup तो markup का multiplication factor कितना आ गिया 20% higher means क्या हो गई values की markup वाले की जल्दी बताते जाओ तो देखो कुशन एकदम हो जाए डिफिकल्टी लेविल बढ़ लाई लेकिन आप तुम जल्दी करते चले जाओगे क्या होगे इसका 20% higher के लिए multiplication factor 6 by 5 6 by 5 और profit कितना हो रहा है उसे 10% यानि क्या है multiplication factor 11.10 एक factor हमसे unknown है वो है faulty balance या balance ही लिख लेता हूं वी यह निकालना है तो हमें पता है overall जो profit होता है वो जितने भी factor आते हैं उन सबके multiplication के बराबर होता है तो यह हमें इस बार यह दे रहा है 11 by 10 markup का है 6 by 5 और faulty balance की वज़े से जो वो हमें नहीं पता है तो यह कितना होगी है 5 से करे 2 इसकी value आ गई 11 by 12 अब हम देख इस multiplication factor के बेस पर बता सकते हैं इस पर profit हो रहा है यह loss हो रहा है 11 अपॉंसर लॉस हो रहा है less than 1 और कित्ते percent हो रहा है अगर यह पूछा होता है तो हम बता सकते तो 1 upon 12 1 upon 12 yes 1 upon 12 is 8.8.33 percent 33 होता है 12 होता है त्री थ्री थ्री एट पॉइंट थ्री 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 पर तो यह है लेकिन इस बार यह नहीं पूछा हम से यह हम निकाल लेते आगे क्या पूछ रहा है कि क्या reading शो होगी balance पे अगर हम उस पे एक केजी का रख दे वेट यानि यह क्या दे रखा है actual weight तो हमें पता है जो भी हम balance लेते हैं उसको किस हिसाप से लिखते हैं यहां होती अर्णिंग earning का मतलब होता है balance की reading upon नीचे क्या होती ही cost होती है actual cost यानि actual weight तो यह factor तुम्हां पता चलिए इसकी value है 11 by 12 तो पहले पार्ट में कह रहा है कि balance पे क्या reading शोगी अगर actual weight यानि हम वह good रखें जो कि वन केजी का है यानि यह वाली चीज अन्नोन है और यह तुम्हें पता है 1000 केजी को ग्राम में कल दिया तो इससे हम एक्स की value निकाल लेंगे 1000 से बड़ी आएगी या चोटी value आएगी इसका balance ऐसा है जिसकी वेसे उसे नुक्सान हो रहा है फिस बार जो answer बड़ी आएगी सर्थ बड़ी आएगी चोटी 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 उसे नुक्सान हो रहा है एक्च्वल वेट 1000 है स्केल पर क्या शोगा 1000 से कम कुछ value आएगी कितनी आ रही है केल्कुलेशन पार्टेक है यह समझने के लिए देखो 8.33% का loss हो रहा है यानि 83 ग्राम हो जाएगा 1000 पे 83 मतलब 917 के आसपास कुछ आएगा यानि उसको देखो 1000 ग्राम रखने पे या शो रहा है 970 के करी इसलिए नुकसान हो रहा था न उसे दूसरे पार्ट में क्या कह रहा है actual rate क्या होगा अगर balance rate क्या कर रहा है 1kg तो हमें पता यह faulty balance का यह है 11 by 12 factor है और उपर लिखते हम जो शो हो रहा होता नीच़ एक्च्छल button servant या यह 1000 और यह एक्चुल तो एक्स इस इकल टू है टो एल्व इंटू वन थाउजन अपाउन एलेवन यानि बैलेंस अगर वन केजी रीट कर रहा है तो जो वेट है वो कितना है जादा होगा कि अगर एक हजार का वेट है तो वो रीडिंग पर क्या शो कर रहा है पहुंसरो पैसे किस इसाव सबसे लेगा वो noticedरो सत्रा के लेगा नश समाजु कितना कि लिया एक हजार तोOW से लास हो रहा है तो यह multiplication factor से देखो किती जल्दी हमें कोई सोचना नहीं पढ़ ला सीधे हमें value पता चब लाइगा कि बिफोर सेलिंग दा मिल्क टुइस कस्टमरा मिल्क मैं मिक्सिस टू लीटर फ्रीली अवेलेबिल वाल्टर विद एवरी एट लीटर आफ यहां मिक्सिंग हो गई तो इस वाल्टर मिक्स करने की वजाए से फायदा हुआ या नुक्साण हुआ जल्दी बताओ फायदा हुआ या नुक्सान हुआ जब फायदा है फायदा ही हो रहा है पानी का तो हम प्री मान के चलेंगे अल्लेस एंटिल कोश्चन में न दिया हुँ तो हम मिक्सिंग की वैसे तो फायदे के लिए फैक्टर क्या बनेगा यह बताओ देखो मिक्सिंग या बैलेंस इस तरीखे कोश्चन में माइंड में यह सोच हूँ उपर अर्णिंग रखनी है और नीचे कॉस्ट रखनी है तो यहां पर वाटर मैन को कॉस्ट कितने की पड़ेग एट लीटर ओफ प्यॉर मिल्क यानि एट और वो उसे बेचेगा कितने में अर्णिंग कितने की लेगा वो उसे तेन लीटर बस तो यह फैक्टर हो गया था ता तम तैन बाई फैक्टर हो गया इसकी वज़ा से और क्या दे रखा है वाइल सेलिंग इट तु इस कस्टमर व इल्गी गिव एग्जाट्ली टेन पर्सेंट लेस देन वर टीद्वीं डियJust Uber दूसरा क्या है वो कम कॉंटिटी दे रा है कितने कम दे रा है तैन पर्सेंट कम थैन पर्सेंट कम थैन थैन पर्सेंट कंश्थैंक के लिए क्या ऐगा फेक्टर nine- discount नाइन अपॉन टेन आएगा 10 अभी ज़रा इसको रुपते हैं और मार्क अप बाई 20 परसेंट मार्क अप के लिए क्या होगा मार्क अप प्राइज बाई 20 परसेंट 6 अपन 5 6 अपन 5 ठीक है अब ये बीच वाला मैंने छोड़ दिया ज़रा इसको थोड़ा सोचना पड़ेगा देखो लेंग्वेज से पड़ो इसका मतलब क्या है वाल्टी क्लेम्स टू गिव मालो अगर वो कह रहा है कि मैं तुम्हें 100 लीटर दे रहा हूँ क्लेम कर रहा है वो तो एक्च्वल में कित्ते दे रहा है अगर वो किसी से कह रहा है कि मैं तुम्हें 100 लीटर दूद दे रहा हूँ तो एक्च्वल में कितना दे रहा है वो एक्टी मिली लिट एन परसंट या जो फैक्टर आएगा वो इस फॉर्म में आएगा यानि कि टैन अपॉन नाइन आएगा 10% less than what he claims to give यानि जितना वो कह रहा है उससे 10% कम दे रहा है तो जो उसको कॉस्ट पढ़ लई है वो सिर्फ 90 लीटर के पढ़ लई है और वो पैसे जो ले रहा है वो 100 लीटर के ले रहा है तो यह जो फैक्टर आएगा वो इस फॉर्म में आएगा यह तीर हमारे फैक्टर है तो एफ पी कितना हो गया टोटल प्रॉफिट 10 बाई 8 इंटू 10 बाई 9 इंटू 6 बाई 5 कितना हो गया यह कुछ कट रहा है 5 से गया यह 2 तू से गया यह 4 फोर से गया यह 2 और यह यह 5 और 3 से आगी है 3 और यह यह 2 तू से आगी है 3 यह गया क्या बज़िया 5 बाई 3 तो 5 बाई 3 का क्या मतलब है कितना प्रॉफिट है विवन से जादा तो प्रॉफिट तो है कितने परसेंट प्रॉफिट है प्रॉफिट है अंसर ओप्षन में कौन पर रही है तू बाई 3 यानि कि 66 पंट जिए वह प्रॉफिट यह फायदा होगी है तो बस यह थोड़ा सा हमें केरफुल होना था टैन परसेंट लेस देन वाटी क्लेम्स तूगे यानि अगर वो 100 लीटर कह रहा है तो वो दे कितना रहा है 90 तो उसकी कॉस्ट 90 की लग रही है और अर्मिंग हो रही हंडेट की अ शॉपकीपर परचेज ब्रंडड वीट रोम अ वल सेलर अ दिसकाँट ऑफ तर्स पर संट इन इस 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 प्रेज राट इट विट फेंट अ वेट विट पर संट अ विट यूश्य्मिंट इस नद विट एल फिर इसमिंट के लिट आट पर संट फर्दर वाल selling he sell at a discount of this and his balance read this find his profit and loss तो यहां में कितने factor दिख रहा है एक ये 12.5 का दिख रहा है एक ये 10 का दिख रहा है एक ये 10 का दिख रहा है एक ये दिख रहा है और एक ये 5 factor होंगे इसमें ठीक तो total जो profit होगा वो इन 5 चीजों पर depend कर रहा है पहला हम देख लेते हैं वो क्या कर रहा है होल सेलर से खरीद रहा है कितने discount पर 12.5 discount पर इसके निए factor क्या आएगा होल सेलर से वो 12.5 discount पर खरीद रहा है तो उसको फायदा हुआ कुछ उसका factor क्या होगा यही सबसे tricky है बाकी तो फिर असान है यह जो discount वाला factor आएगा यह कितना होगा फिर यह rate खागा 12.5 का उसे discount मिल रहा है देखो 12.5 का discount का मतलब है 12.5% is equal to कितना होता है 1 upon 8 तो अगर discount मिल रहा है तो 1 minus हो जाएगा यानि की 7 by 8 ठीक है तो इसके लिए हम क्या value ले इसकी वज़ा से उसे फायदा हुआ या नुकसान हुआ discount की वज़ा से उस shopkeeper को फायदा हो रहा है नुकसान हो रहा है तो यहां हमारा factor क्या बनेगे अगर 7 by 8 लेंगे तो तो वह वन से कम हो देखो यह 7 by 8 किसके लिए एट अपन सेवन एट अपन सेवन इसके लिए होगा एट अपन देखो यह जो हम इसको ऐसे लिखेंगे जो wholesaler के price थे उसको हम 7 by 8 से multiply करेंगे तो शौक कीपर के price आएंगे जो शौक कीपर है तो यह 7 by 8 का factor तब होता जब हम wholesaler के term में बात कर रहा होते हैं wholesaler ने discount डिया 7 by 8 शौक कीपर को इससे कितना फायदा हुआ 8 by 7 दूसरा क्या है 10% wheat खा गये चुहे तो यह फायदा है यह नुकसान है कितना factor हो जाएगा फिर नाइन अपन टेन नाइन अपन टेन फिर क्या है mixes impurities to the extent of 10% अब उसने क्या करा mix कर दिया 10% impurities तो impurity की हम कोई cost नहीं लेंगे तो अब इसकी वैसे क्या होगी उसको कितना फायदा होगी इंक्रीज 11 अपन टेन फिर वो क्या कर रहा है सेल कर रहा है इतने percent discount पर देखो अब यह discount वाला है अब वो जो बेच रहा है तो अब उसके लिए जो factor होगा सिक्स पॉइंट सिक्सिक्स परसेंट का मतलब वन अपॉन सिफ्टीन वन अपॉन सिफ्टीन तो डिक्रीजिंग के लिए क्या हो जाएगा कि डिक्रीज करना है वन माइनस यह आगी है इसकी वजह से लॉस हो रहा है देखो लेस देन वन का फैक्टर आगिया और लास्क क्या है बैलेंस बैलेंस रीड डिस इस बैलेंस से फायदा हो रहा है नुकसान हो रहा है यह देखो पहले तो यह कूचिश करो बैलेंस रीड वन थाउजन फॉर 1100 नुकसान हो रहा है यह लॉस हो रहा है तो लॉस अड्मिंग कित्ते की अड्मिंग करेगा वो एक हजार की और एक्चुल एक्चुल कित्ता जा रहा है उसके पास से 100 1100 यह हमारा फैक्टर होगी है यह इन सारे फैक्टर से हमें पते चल जाएगा इसको कितना प्रॉफिट है कितना लॉस है जीरो से दो जीरो हटाओ 10 10 से यह दो जीरो हटा दो 11 से यह गया 7 से यह गया टूजा और कि जा सकता है यहां थिरी से फाइव एक जीरो जादा कट कर दिया मने दो जीरो से दो जीरो गए थे एक जीरो जाता है तो यहां 10 बचता है तो टू से यह जाएगा फाइव यह फाइनल किता आगिया 24 अपन 25 यानि प्रॉफिट का फेक्टर आगिया हमारे पास 24 अपन 25 तो से ओवरॉड प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है लॉस हो रहा है लॉस कितना हो रहा है वह परसंट है को फूर परसंट वन माइनस वन अपोन टुटिफाइव या नहीं कि पूर परसंट है तो आंसर इस तो यह हमारा आंसर है कि लिए तो जितनी भी चीजों की वज़ा से फैक्टर होते हैं उन सबको एक फैक्टर की फॉर्म में कर लेते हैं और यह ध्यान रखना है लेस देन वन ग्रेटर देन वन कर रहोगे तो गड़बर नहीं होगी जैसे यहां में इसकांट की वज़े से 7x8 का फैक्टर देख रहा था लेकिन यह डिसकांट उसने लिया है तो उससे फायदा होरा था इसलिए यह पहला जो फैक्टर ता यह हमें धियान रखना है फायदा होना था तो ग्रेटर देन वन उन हरता तो 7x8 नहीं रखना था यहां पर बागी तो तो सीरे सीरे 10% 10% इंक्रीज दिक्रीस थे यह डिसकाउंट जो था 6.66 का यह उसने दिया तो इसकी वज़े से उसे नुक्सान हुआ इसलिए इसका फेक्टर जो आया 14 by 15 ऐसी यूस की हमने लास्ट में बैलेंस तो बैलेंस को तुम्हें बस यह ध्यान रखना बैलेंस या वाटर मिक्स कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं उसमें उपर आता है अर्णिंग अगर मिक्स कर रहा है वाटर और मिल्क को तो कित्ते की अर्णिंग ले रहा है वो उससे या बैलेंस या नि क्या शो हो रहा है इसकेल पर नीचे उसकी कॉस्ट तो इससे हम सीधे फैक्टर बना सकते हैं तो यहां पर क्या था 1000 read कर रहा है for 1100 तो उसकी actual cost 1100 है लेकिन read क्या हो रहा है सिर्फ 1000, earning उसको 1000 से होगी, तो यह 10 upon 11 का इसका balance का factor हो जाएगा बागी सब की multiply यह हमारा faulty balance और इस पे type के question है तो यह हमारे chapter के सारे type की चीज़े cover होगे profit and loss एक बार और दीख लेते हैं आज हमने topic करें तो यह question देखो इसमें allegation वाला हो सकता है कि दो अलगला quantities को मिला के वो कह रहा overall कितने का फायदा हो कितने का लॉस हो इस ताहिए question तो इन question में हमें ध्यान क्या रखना है कि जो भी उनकी weightage होती है वो हमेशा क्या होती cost price होती है profit loss को आप mixture allegation वाले balancing day scale से कर सकते हो बट आपको weightage उसका धिहान में रखना होगा क्या लेनी होगी cost price number selling price ये चीज़े नहीं आती cost price से markup जाते हम तो mark price उससे discount करके selling price इसको भी हमने क्योंकि percentage increase decrease है इसको भी हमने समझ लिया है multiplication factor से तो profit वाला यानि जो CP और SP को relate करता है that is equal to mark price into discount वाले factor तो ऐसे question direct आते हैं जिसमें profit percentage, discount और markup percentage इसके बीच में relation होती है तो सबसे fast इसके यही तरीखा है करने का आप multiplication factor लिखो profit का equal to mark price into discount वाले factor तीन में से दो चीज़े given होगी एक पूछी होगी आप कर सकते हो सुने यह अच्छा question था बहुत कि 25% अगर कोई commodity तुमें extra दिविल रही है या फिर 25% discount मिल रही है हम क्या prefer करेंगे जो 25% discount मिल रही है इस टाइप के question आ जाते हैं one sop free with four sop और कितना बताव discount हुआ या one with three, one with two या two with three, two with five तो हमें क्या करना होगा पहले सबकी mark price निकालो अगर same mark price है तो सीधा multiply कर दो जैसे यहां सोप एक ही जैसे थे तो five into x कर दिया और उसमेंसे जो चीज़ फ्री मिल रही है उसे discount माल लो और फिर उसको divide करके निकाल लो सिंगल डिसकाउंट कभी भी तीनों का sum नहीं होगा 20 plus 20 plus 25 तो 65 के बराबन नहीं होगा हमेशा उससे कम होगा तो इसे करने का सही तरीखा तो multiplication factor है वनना अगर simple ऐसे fraction है तो 100 के base पे भी कर सकते हो लेकिन आदत वह multiplication factor की रखो तीन decrease है तो उनके लिए क्या क्या होगा multiply करें तो वह पते चल जाएगा यह वही था दो अलग-अलग type की हमने mix की है अच्छा यह वह था A से B गए और B से A आए तो इस type के और question करेंगे आए फ्राइड हमें रहने देते हैं कि मैंने एक छोड़ दिया है फिर हम आ गयते रिक balance और faulty weights पर तो हमें shopkeeper के perspective से जब हम देखेंगे तो याद यह रखना है cost में हम लेंगे जो actual weight गया उसकी cost और earning में होगा जो balance पर शोड़ा है और जो उसका हम price लगा रखा है हमने कस्टमर क्या होता balance को देखके ही price और balance पर जो weight शोड़ा है उसको multiply करके देता है तो अगर balance पर weight से जादश हो रहा है तो फायदा हो जाएगा उसे और अगर जो actual weight है उससे कम शोड़ा है तो नुकसान हो जाएगा customer के perspective से उल्टा है उसके निए cost क्या है जितने पैसे उसने दीए और earning क्या है जितना वो goods लेक्या है तो question में अगर दे रखा होता है तब ही हम पहले से assume करते हैं वन्ना हम देखते हैं कि इतनी cost है और इतनी earning है उसके हिसाब से निकालते हैं तो यही concept हम mixing में भी पढ़ना है और चीजों में भी रहेगा तो यह basic से समझा था हमने की एक balance है जो कि क्या है 900 ग्राम के 1000 दिखा रहा है और trader क्या है same rate पे बेच रहा है जिस पर खरीद रहा है उसी पर बेच रहा है मतलब कोई mark-up नहीं है इसमें तो यहां profit एक ही चीज़ से हो रहा है उसके faulty balance है तो हम सीधे multiplication factor से कर सकते थे कि 900 ग्राम के लिए 1000 शोग रहा है यानि कि 10 upon 9 उसका factor हो गया earning 1000 actual जो उसकी cost है वो 900 तो 10 upon 9 उसका factor है और यही एक ही factor था इसमें तो सीधे profit percentage इसमें दो हो गई balance तो वही रहा जो 900 के 1000 कर रहा है लेकिन mark-up भी कर दिया ट्रेडर में तो यहां दो multiplication factor आ गया है एक balance की वजह से 1000 upon 900 यानि 10 upon 9 और mark-up 10% increase तो 10% increase के लिए 11 by 10 तो इन दोनों की multiply से हमें पता चलिए है यहां पर हमने scale का पड़ा इसमें इस बार नुकसान हो रहा था उसे actual 110 है और उसकी earning के लिए वो ले रहा था 100 तो यहां पर हमारा जो loss हुआ जिसकी वह से वह factor आ गया 100 upon 110 10 upon 11 और 10% उसमें mark-up कर रहा था तो उसका factor हो गया 11 by 10 दोनों की multiply की तो 1 आ गया है तो multiplying factor का मतलब अगर वन आ जाता है तो ना तो increase हो रहा ना decrease हो रहा यानि नो प्रॉफिट नो लॉट्स मिक्सिंग का गया 16.66% मिक्स कर रहा है तो 16.66% का profit हो रहा है तो कि जिता भी वह water मिला रहा है वो सारा-सारा profit में जा रहा है तो कि water के कोई cost नहीं है तो 16.66 is 1 by 6 और profit है तो 7 by 6 factor बन गया और mark-up भी है 20% का तो 20% का mark-up means 6 by 5 इन दोनों की multiply की 7 by 5 तो profit पता चल गया 40% तो हम इसी से करेंगे अब इसमें जितनी भी चीजों की वज़ा से आता जाएगा उक्ति मुल्टिप्लिकेशन फेक्टर हम ले ले लेते हैं higher rate मतला mark-up 20% तो 6 by 5 आ गया profit of only 10% तो इस बार तुम्हें profit दे रखा है और faulty balance का factor पूछ रहा है उसके base पे तो faulty balance का factor आया 11 by 12 यानि loss हो रहा है में सीदे सीदे तो अगर वह actual weight 1000 रखेगा तो जो scale पर reading शोगी 1000 से कम होगी और अगर 1000 रीडिंग शो हो रही है तो actual weight उससे जादा है तब उसे नुक्सान हो रहा है वह पैसे ले रहा है 1000 के क्स्टमर क्या करेगा scale पर देखके ही पैसे देगा और समान वह क्या है 1000 से जादा दे रहा है अब इसमें किया था दो लीटर के साथ 8 लीटर तो इसका factor बनाने के लिए हमने उसकी cost क्या लिखी जो pure milk दे रहा है 8 लीटर की और बेच वह कित तरह earning के लिए 8 प्लस 2 दस मिक्सिंग ऑफ वाटर की वज़े से factor आगे 10 वाई 8 लेकिन एक जो दूसरी चीज आई थी वह यह था 10 परसंट लेस देन वाटी क्लेंस तो यह दरा फेक्टर का ध्यान लेक्ना था में 10 परसंट लेस क्लेम कर रहा है तो 10 परसंट लेस के लिए हम 9 by 10 नहीं बनाते फेक्टर 9 by 10 से क्या हो जाता लेस देन वन हो जाता 9 by 10 से multiply करने का मतलब है कि उसे नुक्सान होना लेकिन उसे इससे नुक्सान नहीं हो रहा फायदा हो रहा है तो multiplication factor बने 10 by 9 वो 90 लीटर दे रहा है एक्चुल में और क्लेम कर रहा है पैसे जो ले रहा है वो 100 के तो इससे हमें पता चलिए कितना आएगा इसमें discount मिला था तो discount मिलने की वज़ा से उसे फायदा हुआ तो हम factor 7 by 8 ने लिया हमने 8 by 7 लिया फिर rate था गया 10% मतलब नुक्सान 9 by 10 factor फिर उसमें impurities mix कर दी 10% मतलब उसे profit of 10% यान 11 by 10 और discount पे वो बेच रहा है तो इस दिस discount की वज़े से उसे नुक्सान हुआ तो 6.66% का loss का मतलब 14 by 15 और लास्ट में उसका balance था जो की सारे factor की multiply लास्ट में क्या बचा 24 by 25 तो कितना loss होगी है 1 by 25 यानी 4 पड़ते हैं तो यह answer होगी है क्लियर एनी कोश्चन कोई क्लास एंग करें पर अके जर बुड़ा आसे अके जर अलाह आफिछ अलाह आफिछ